Hello friends, welcome to my YouTube channel last minute Taiyari. मेरा नाम Neetu Sharma है और आज हम पढ़ने जा रहे हैं हमारा 12th NCERT biology का third chapter which is human reproduction, और उसका हमारा जो नेक्स्ट लेक्चर है वो है about the fertilization and implantation. तो आइए हम स्टार्ट करते हैं fertilization and implantation. देखिए, इससे पहले हम पढ़ चुके हैं मेंस्ट्रुअल साइकिल के बारे में, हमारा ऊजेनेसिस भी हो गया है। ऊजेनेसिस में हमने बात की थी लास्ट में कि जब ओव्यूलेशन होगा तो क्या रिलीज होगा, सेकेंडरी oocyte रिलीज होगा, ठीक है। तो जैसे ही coitus होगा तो, अ, during the coitus semen release होगा into the vaginal tract. Semen में क्या है, sperm है और सेमाइनल वेसिकल, अ, सेमाइनल वेसिकल के जो सिक्रीशन है, ग्लैंड्स के जो सिक्रीशन है, उसको सबको मिला के हम क्या कहते हैं, सीमन कहते हैं। तो that semen is being released into the vagina, और वेजाइना से वो पास होता होता कहाँ जाएगा, सर्विक्स में, और सर्विक्स से वो कहाँ पहुंच जाएगा, uterus में, ठीक है। और uterus में हमें पता है uterus के बाद क्या है, फेलोपियन ट्यूब है। तो फेलोपियन ट्यूब का भी एक पर्टिकुलर पार्ट जहां पर वो जाकर पहुंचेगा, जिसको हम कहते हैं ampulla ishthmus, जिसको एम्पुलरी ishthmus जंक्शन कहा जाता है, ठीक है। तो एम्पुलरी ishthmus जंक्शन जो होगा उसको हम कहते हैं फेलोपियन ट्यूब का वो पार्ट जहां पर सीमन आकर रुकेगा, ठीक है। फिर क्या होगा, ओवम जो होगा वो भी रिलीज होगा फ्रॉम दी ओवरी, और ओवम रिलीज होने के बाद इन्फंडिबुलम से उसको कैप्चर किया जाएगा और उसको भी कहाँ पहुंचाया जाएगा, एम्पुलरी ishthmus जंक्शन के पास, ठीक है। अब जब ये sperm और एग अगर if they reach at the same time, ठीक है, अगर दोनों की टाइमिंग मैच हो जाती है then the fertilization will occur, ठीक है। तो तब fertilization होगा और fertilization के दौरान क्या होगा कि दोनों का फ्यूजन होगा। अब फ्यूजन में होगा तो क्या होगा, sperm will come into the contact of the contact with the secondary oocyte, उसके कॉन्टेक्ट में आएगा और कॉन्टेक्ट में आते ही हमें पता है सेकेंडरी oocyte के बाहर एक लेयर होती है, उसको हम बोलते हैं जोना पेलुसिडा लेयर, ठीक है। तो कॉन्टेक्ट में आने से क्या होगा, it will induces changes in the zona pellucida layer, और जिसकी वजह से जो एक्स्ट्रा के sperm होंगे उनकी एंट्री को वहीं पर ही ब्लॉक कर दिया जाएगा। जैसे ही एक sperm आकर एंटर करेगा तो उसकी एंट्री के बाद ही क्या होगा, जो बाकी के sperm है उनकी एंट्री को रोका जाएगा by inducing some changes in the barrier changes in the zona pellucida, ठीक है। उसके बाद क्या है, हमें पता है sperm के हेड में एक रीजन होता है, इसको हम कहते हैं एक्रोसोम, ठीक है। जब हम sperm का स्ट्रक्चर हमने देखा था एक वीडियो में, इसमें हमने बोला था यहाँ पर क्या होता है, एक्रोसोम प्रेजेंट होता है जो कि गोल्जी बॉडी से बना होता है और उसमें बहुत सारे एंजाइमेटिक कंटेंट होता है, ठीक है। तो जैसे ही sperm पेनिट्रेट करना स्टार्ट करेगा तो ये जो एक्रोसोम होगा ये इसका कंटेंट क्या हो जाएगा, रिलीज हो जाएगा, ठीक है। एक्रोसोम का कंटेंट रिलीज हो जाएगा। फिर ये एक्रोसोम का कंटेंट जो है इसमें क्या प्रेजेंट है, हाइड्रोलिटिक एंजाइम प्रेजेंट है। तो वो हाइड्रोलिटिक एंजाइम क्या करेंगे, वो हेल्प करेंगे sperm की पेनिट्रेट करने में, जोना पेलुसिडा के थ्रू पेनिट्रेट करने में और उस sperm के न्यूक्लियस का साइटोप्लाज्म में पहुंचने में, एग के साइटोप्लाज्म में पहुंचने में हेल्प करेंगे, ठीक है। अब जैसे ही हमारा ये sperm एंट्री करता है in the secondary oocyte, उस टाइम पर जैसे ही एंट्री होगी उस टाइम पर क्या होगा, सेकेंडरी oocyte जो होगा it will complete its meiosis second and it will form the haploid ovum, ठीक है, और साथ में it will also form the second polar body, ठीक है। तो जैसे ही एंट्री होगी sperm की तो सेकेंडरी oocyte जो होगा that will form, that will complete meiotic division and it will form the haploid ovum and the second polar body. Second polar body में भी न्यूक्लियस तो सेम होंगे, एक सेट होगा, हैप्लॉइड सेट होगा, लेकिन साइटोप्लाज्म सारा का सारा कहाँ पर होगा, ओवम में होगा, यानी कि ये बिल्कुल खाली सी पोलर बॉडी होगी और इसका रोल भी नहीं पता होता अभी कि बाद में इसका क्या होता है, ठीक है, उतना फंक्शन इसका नोन नहीं है। नेक्स्ट है, जैसे ही हैप्लॉइड ओवम बना, सेकेंड पोलर बॉडी बनी, फिर क्या हुआ, ये एक्रोसोम ने, अ, कंटेंट रिलीज किया और उसके बाद ये पेनिट्रेट कर जाएगा, और पेनिट्रेट करने के बाद क्या होगा, जो sperm का न्यूक्लियस है वो कहाँ पहुँच जाएगा, साइटोप्लाज्म में एग न्यूक्लियस के, और जाकर एग न्यूक्लियस के साथ फ्यूज करेगा और फ्यूज करने के बाद क्या बनाएगा, diploid zygote. तो इस प्रोसेस को हम क्या कहते हैं, इस प्रोसेस को हम कहते हैं fertilization, जिसमें जो हैप्लॉइड एग है, हैप्लॉइड एग जाकर फ्यूज होगा हैप्लॉइड किसके साथ, sperm के साथ, और उन दोनों के न्यूक्लियस फ्यूज होंगे। ये हमारा एनसीईआरटी का डायग्राम है। देखिए जोना पेलुसिडा लेयर है, जोना पेलुसिडा लेयर में ये sperm की एंट्री होने के बाद इन सब की एंट्री क्या की जाएगी, ब्लॉक की जाएगी, और ये जोना पेलुसिडा लेयर है, इसमें ही चेंजेस होते हैं जिसकी वजह से ये एंट्री इनकी ब्लॉक हो जाती है, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करते हैं Implantation कैसे होगा। सिंस zygote बन गया है और zygote बनने के बाद क्या होता है, नेक्स्ट काम होता है Implantation. तो zygote जो बनेगा वो कहाँ पर बनेगा हमें पता है, याद रखना है हमें fertilization कहाँ पर हुआ है, फेलोपियन ट्यूब में, और फेलोपियन ट्यूब के भी कौन से पार्ट में, एम्पुलरी ishthmus जंक्शन, ठीक है, एम्पुलरी ishthmus जंक्शन में क्या होगा, fertilization होगा। और fertilization होने के बाद Implantation कहाँ पर होगा, हमें पता है uterus में। तो zygote जैसे ही बनेगा, zygote will start to travel, travel करेगा वो कहाँ पर आएगा, फेलोपियन ट्यूब में, आगे आगे आगे, it will move, it will start to move further और it will go into the uterus. तो पहले क्या होगा, डिवीजन स्टार्ट हो जाएगी, mitotic division स्टार्ट होगी। तो पहले टू सेल स्टेज बनेगी, फोर सेल स्टेज, एट सेल, सिक्सटीन सेल, ठीक है। और वो जो सेल्स बनेगी, जैसे ये सेल है, ये तो zygote हो गया, then ये टू सेल हो गई, then ये फोर सेल हो गई, फिर ये एट सेल हो गई। इन चीजों को हम कहते हैं, इन सेल्स को हम कहते हैं ब्लास्टोमियर्स, ठीक है, इनको हम कहते हैं ब्लास्टोमियर्स। अब ये क्या है कि ये इस तरीके से टू, फोर, एट और सिक्सटीन स्टेज बन जाएगी, और ये एट टू सिक्सटीन वाली स्टेज जो होती है, इस स्टेज को हम क्या कहते हैं, morula, ठीक है, इसको हम कहते हैं morula. फिर morula फर्दर डिवाइड करेगा और डिवाइड करने के बाद ये क्या बनाएगा, ये बनाएगा blastocyst. और blastocyst में अगर हम स्ट्रक्चर देखें blastocyst का, ये स्ट्रक्चर है blastocyst में बाहर वाली जो लेयर होती है, ये वाली जो लेयर होती है सिंगल लेयर, इसको हम कहते हैं ट्रोफोब्लास्ट, ठीक है, इसको हम कहते हैं ट्रोफोब्लास्ट। और अंदर जो होता है इसको हम कहते हैं इनर सेल मास, ठीक है, अंदर होता है इनर सेल मास और बाहर जो होता है उसको हम कहते हैं ट्रोफोब्लास्ट। ये blastocyst का स्ट्रक्चर हो गया और ये जाकर जाकर अटैच होगा मतलब इम्प्लांट होगा कहाँ पर, uterus में। तो ये देखिए blastocyst का implantation दिखाया हुआ है और implantation में ये जो ट्रोफोब्लास्ट है ये जाकर किससे अटैच हो जाएगा, एंडोमीट्रियम, जो कि uterus की क्या है, इनर लाइनिंग, और इस प्रोसेस को हम कहते हैं implantation, ठीक है। और जैसे ही ये implantation हो जाएगा तो उससे क्या हो जाएगी, उसको हम कहते हैं pregnancy. तो this will lead to the pregnancy अगर implantation हो जाता है तो। उसके बाद ये जो इनर सेल मास है, जो ट्रोफोब्लास्ट है, ये तो क्या बनाएगा, लेयर बनाएगा, और जो इनर सेल मास है ये क्या बनाएगा, डिफरेंशिएट होकर एम्ब्रियो बनाएगा, ठीक है। तो ये हमने पढ़ा है about the fertilization and the implantation. Fertilization हमने देखा कहाँ पर हुआ, एम्पुलरी ishthmus जंक्शन, ये हमें याद रखने की चीज है। उसके बाद एक्रोसोम की हेल्प से क्या होता है, जोना पेलुसिडा में चेंजेस होंगे, हाइड्रोलाइटिक एंजाइम की वजह से क्या होगा, sperm का nucleus will fuse with the egg के न्यूक्लियस, और उसके साथ क्या होगा, zygote बनेगा। zygote बनने के बाद ये हमें याद रखना है कि जो सेकेंड mitotic division है वो कब कहाँ खत्म होती है, after the entry of the sperm, ठीक है। उसके बाद फ्यूजन होगा, zygote बनेगा, और zygote बनने के बाद क्या होगा, डिवीजन स्टार्ट होगा, ब्लास्टोमेयर्स बनने स्टार्ट हो जाएंगे। देन एट टू सिक्सटीन स्टेज को हम क्या कहते हैं, morula, और फिर वो डिफरेंशिएट होकर blastocyst बनाएगा, जिसमें बाहर वाली लेयर होगी ट्रोफोब्लास्ट और अंदर वाली लेयर, अंदर जो सेल्स का मास होगा उसको हम कहेंगे इनर सेल मास, और इनर सेल मास जो बाद में क्या बनाएगा, एंडोमीट्रियम से जाकर अटैच हो जाएगा, और उस प्रोसेस को हम कहते हैं implantation. और implantation के बाद क्या होगा, जो है pregnancy होगी, ठीक है। और इनर सेल मास जो होगा बाद में क्या बना देगा, एम्ब्रियो बना देगा। और इनर सेल मास में ही सेल्स होती है जिसको हम कहते हैं स्टेम सेल्स, और इन स्टेम सेल्स के पास प्रॉपर्टी होती है कि ये कंप्लीट पूरे ऑर्गेनिज्म को बनाने की कैपेसिटी रखती हैं, ठीक है। तो हर एक ऑर्गन की सेल्स बनाने की कैपेसिटी होती है, इनको हम कहते हैं स्टेम सेल्स, ठीक है। प्लूरिपोटेंट सेल्स होती हैं, पोटेंशियल होती है इनके अंदर to form the different different kind of cells. तो ये हमारा आज का टॉपिक था about the fertilization and implantation. Hope आप लोगों को पसंद आया होगा। ये नोट्स हम आपको प्रोवाइड करा देंगे, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हम आपको लिंक देंगे, आप वहाँ से ये छोटे-छोटे जो शॉर्ट वन लाइन नोट हैं ये ईजी, मतलब एक बार लास्ट में रिकॉन करने में आसानी होती है इससे, तो ये नोट्स आपको मिल जाएंगे। हमारे डिस्क्रिप्शन में ड्राइव का लिंक देंगे हम, वहाँ से आप इजीली पीडीएफ फॉर्म में डाउनलोड कर सकते हैं। और होप आपको ये पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ इसे लोगों में जितना हो सके शेयर कीजिए, हमारे वीडियोस को लाइक कीजिए और हमारे चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कीजिए और हमें सपोर्ट करते रहिए। Thank you so much guys.